हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आपको हाईलाइट ही करके दिखा देता हूँ मैं, S I B versus B I के बीच होने वाली मैच के बारे में। इस मैच के हम तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम देखने वाले, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो इस टीम पर हमें क्लिक कर लेनी है और अब तक आपने यहाँ पर टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम्स यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिससे मैं माई टीम पर जाके एक एक करके एडिट करके आपको दिखा दूंगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है वो भी मैं दिखा दूंगा। तो माई टीम पर जाने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों, आपने अगर अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए माई टीम पर चलते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम सबसे पहले आ चुके हैं कीपिंग में। ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं दोस्तों कीपिंग में, कुल मिला के दो ही ऑप्शन कहूँगा, उसमें से भी एक कोई ऑप्शन अच्छा है, वो है बी अली का। मैंने बी अली को ले लिया है अभी फ़िलहाल। अगली टीम में देखते हैं हम क्या चेंजेस कर सकते हैं। बैटिंग पर चलते हैं। बैटिंग में मैंने यहाँ पे देख सकते हैं आई शाह को लिया है, आई शाह को लिया है, उसके बाद ए शाह को लिया है, तीसरे जो है आर अग्रवाल को लिया है और चौथे आर ठाकुर को लिया है। सबने अच्छी बैटिंग की है दोस्तों और अच्छे खासे अब तक खेल रहे हैं, अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से खेल रहे हैं, तो ज़रूर आप इन चारों को ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। ऑलराउंडर्स पर अगर चलते हैं तो यहाँ पे मैंने आर तिरुवाला को लिया है, उसके बाद ए नंदी को लिया है और तीसरे एच सिंह को लिया है। इन्होंने तो सब बढ़िया ही परफॉर्मेंस किया तीनों ने, ज़रूर आप इन तीनों को साथ ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इनको अपने टीम में जगह दे सकते हैं। इसके बाद गेंदबाजी की अगर बात करते हैं तो गेंदबाजी में मैंने एम दास को लिया है, डी कुमार दास को लिया है और एस कुमार सिंह को लिया। तो इस तरह से तीनों की तीनों बेस्ट बॉलर है दोस्तों और काफ़ी बेस्ट हमारी टीम बन चुके हैं। हमने अच्छा कीपर को, अच्छे कीपर को चूज़ कर लिया है, चार अच्छे अच्छे बैट्समैन हमारे पास है, उसके बाद तीन ऑलराउंडर्स अच्छे खासे हैं हमारे पास और उसके बाद तीन गेंदबाज भी काफ़ी बढ़िया है। तो इसके बाद आप चलना है कंटिन्यू पर क्लिक कर लेने हैं और देख लेना है कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो उसके लिए हमें कंटिन्यू पर क्लिक करनी है और देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने किसको कैप्टन मैंने बनाया, आर तिरुबला को, और वाइस कैप्टन बनाया है मैंने डी कुमार दास को। तो दोनों के दोनों बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और डी कुमार दास तो अच्छी खासी गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास एक ही कीपर है बी अली, उसके अलावा मेरे पास चार बल्लेबाज है दोस्तों, आई शाह, आर ठाकुर, आर अग्रवाल और ए शाह। तो इस तरह चार बल्लेबाज है मेरे पास। उसके बाद मेरे पास तीन ऑलराउंडर है, ए नंदी, एच सिंह और आर तिरुबला। उसके बाद मेरे पास तीन गेंदबाज जो है एम दास है, एस कुमार सिंह है और डी कुमार दास है। तो काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त अच्छी टीम बन गई है। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करते हैं तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने तिरुबाला को कैप्टन बनाया है। वही अगर बात करें तो डी कुमार दास को वाइस कैप्टन बनाया। तिरुबाला काफ़ी बढ़िया बैटिंग और बॉलिंग कर रहे हैं दोस्तों, इस टीम में काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। वही अगर बात करते हैं डी कुमार दास तो काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे विकेट विकेट्स इनको मिल रही है, तो ज़रूर आप इनको इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, क्योंकि एक का दुक्का तीन, एक दो तीन भी विकेट इनको मिल जाते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। इसीलिए मैंने कुछ इस तरह से किया है और उनका फॉर्म देखते हुए उनको एक दो विकेट तो हमेशा मिलती है। उसके बाद अगर बात करते हैं ये टीम अगर आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा दोस्तों, काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं और ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर है दोस्तों। वही अगर आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्या क्योंकि अच्छी टीम बन चुकी है। वही स्मॉल लीग के लिए भी अगर यूज़ करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए प्रेफर करूँगा ये टीम। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए। तो इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दूसरी टीम में जैसे कि हमने यहाँ पे कीपिंग में चेंज कर लिया, हालांकि बी अली ने थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन ये जे आलम भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, साथ ही साथ कीपिंग भी अच्छी कर सकते हैं, तो ज़रूर हम इन्हें एक मैच में तो ज़रूर ले सकते हैं। उसके बाद बल्लेबाजी की अगर बात करते हैं तो बल्लेबाजी में मैंने इस बार तीन ही बल्लेबाजों को लिया है। पिछले टीम में शायद मैंने चार बल्लेबाज लिए थे, इस टीम में आई शाह को आ लिया है दोस्तों, उसके बाद आर अग्रवाल को लिया है और तीसरे आर ठाकुर को लिया है। तो इस तरह से तीन ही बल्लेबाज मैं लेने वाला हूँ इस टीम में, ताकि मेरे पास ऑलराउंडर में एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑप्शन हो जाए। ऑलराउंडर की अगर बात कर लेते तो ऑलराउंडर्स में मैंने यहाँ पे आर तिरुबाला को लिया है, लेकिन इस टीम में मैंने आई ए रॉय को लिया है दोस्तों। पिछले टीम में हम इनको नहीं ले पाए थे, लेकिन ये काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग करते हैं, तो ज़रूर एक टीम में तो हम कम से कम इन्हें ले ही सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको इस टीम में शामिल कर लिया है। वही अगर बात कर ले आगे जो है तो एच सिंह को लिया है और ए नंदी को लिया है। तो इस तरह से ये भी चारों काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चाहिए चलिए गेंदबाजी की अगर बात करें तो मैंने इस टीम में डी कुमार दास को वापस लिया है, एस कुमार सिंह को लिया है, और बी शर्मा को इस टीम में जगह दी थी। पिछले टीम में हम इनको नहीं ले पाए थे, इस टीम में हमने उनको ले लिया है। ये भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करते हैं दोस्तों और ज़रूर अच्छी खासी विकेटें आपको निकाल के दे सकते हैं और अच्छे खासे पॉइंट आपको दे सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, ए नंदी को कैप्टन और आर अग्रवाल को वाइस कैप्टन। काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है दोस्तों, लेकिन हम इन पर ज़रूर भरोसा करेंगे क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें काफ़ी सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। चलिए एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास कीपिंग में चेंज कर लिया है मैंने, जे आलम को लिया है। उसके बाद मेरे पास तीन ही बल्लेबाज है, आई शाह, आर ठाकुर और आर अग्रवाल। लेकिन उसकी वजह से मेरे पास अब चार ऑलराउंडर्स है दोस्तों, ऑल चार ऑलराउंडर्स का ऑप्शन बन चुके हैं मेरे पास, A Nandi, H Singh, are Tirumala और ए रॉय। इस तरह से चार ऑलराउंडर्स है मेरे पास जो कि काफ़ी बढ़िया है, चारों के चारों अच्छी खासी बैटिंग और अच्छी खासी बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। तो हमें डबल ऑप्शन मिल जाते हैं, बैटिंग और बॉलिंग में डबल पॉइंट मिल सकते हैं। वही अगर बात करते हैं गेंदबाजी में तो मैंने बी शर्मा को लिया है, पिछली टीम में हम नहीं ले पाए थे इनको। काफ़ी अच्छे गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। उसके बाद एस कुमार सिंह और डी कुमार, तो ये हमारे डी कुमार दास तो है ही हमारे पास, पिछली टीम में भी थे और इस टीम में भी हमने उनको शामिल कर लिया है। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों। फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए नंदी को बनाया और vice captain A R Agarwal को बनाया है। दोनों की दोनों काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो ए नंदी एक ऑलराउंडर होने की वजह से डबल पॉइंट दे सकते हैं दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। वही अगर आर अग्रवाल काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं तो ज़रूर आप इन पर भी एज अ वाइस कैप्टन या फिर कैप्टन भरोसा कर सकते हैं, यानी आप उल्टा भी कर सकते हैं, आर अग्रवाल को कैप्टन और ए नंदी को वाइस कैप्टन। लेकिन ए नंदी हमें डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग में, इसलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया, तो आप उल्टा भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। इस टीम को भी मैं आपको ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा और पिछली टीम से भी ज़्यादा मैं कहूँगा इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा। काफ़ी अच्छी टीम बन रही है दोस्तों, तो ज़रूर आप इस टीम पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो एक बार फिर से मैं आपको टीम दिखा देता हूँ। ए जालन, माफ़ कीजिएगा, जे आलम को मैंने लिया है एज ए कीपर और उसके बाद मैंने तीन ही बल्लेबाज यहाँ पे शामिल किए ताकि मेरे पास एक ऑलराउंडर एक्स्ट्रा हो सके, आई शाह, आर ठाकुर और आर अग्रवाल। उसके बाद मेरे पास चार ऑलराउंडर्स है, A Nandi, H Singh, R Tirumala और ए रॉय। गेंदबाजी की अगर बात करें तो ये भी तीन है दोस्तों, बी शर्मा, एस कुमार सिंह और डी कुमार दास। वही अगर कैप्टन की बात करें तो ए नंदी को कैप्टन और आर अग्रवाल को वाइस कैप्टन हमने बनाया। तो ये भी काफ़ी अच्छी टीम है, ज़रूर सजेस्ट करूंगा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
तो तीसरी टीम अगर देखेंगे तो मैंने यहाँ पे फिर से बी अली को शामिल कर लिया है। बैटिंग की अगर बात करते हैं तो बैटिंग में मैंने आई शाह को लिया है, आप देख सकते हैं आर अग्रवाल को भी लिया है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा कुछ ऑप्शन है ही नहीं दोस्तों, आर ठाकुर को वापस लिया है। तो मैं आपको एक बार ज़रूर दिखा देता हूँ दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे तीनों की तीनों प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखेंगे आगे भी, अगर आप कुछ को आपको कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो आई शाह के जगह पे आप ए सिंह को भी ले सकते हैं, आप ए शाह को भी ले सकते हैं और देख सकते हैं यहाँ पे एन घोष को भी ले सकते हैं, ए दास को भी ले सकते हैं। तो मैं आपको वैसे करके दिखा देता हूँ। चलिए दोस्तों, मैं अभी फ़िलहाल सभी को यहाँ पे ड्रॉप कर कर दिखाता हूँ आपको, और उसको ले सकते हैं आप। तो आप इसको इसमें ए शाह को ले सकते हैं। उसके बाद अगर आप चाहे तो एन घोष और यहाँ पे एन घोष तो आ गए हैं और आर ठाकुर को रहने देते हैं, या फिर आर ठाकुर की जगह पे भी आप ए दास को भी ले सकते हैं। जैसे कि फिर से आपको दिखा देता हूँ, अगर आप इन तीनों को निकाल देते हैं तो आप ए शाह को ले सकते हैं। उसके बाद आप चाहे तो एन घोष को और ए दास को, इस तरह से भी तीन बैट्समैन ले सकते हैं। लेकिन इनका परफॉर्मेंस पिछले एक एक दो दो मैचेस में ठीक ठाक ही रहा है, इतना बढ़िया नहीं रहा है, इसीलिए मैंने कुछ इसी तरह से किया था जिस तरह से पहले किया था। तो चलिए दोस्तों, थोड़ा पहले जैसा कर लेते हैं और एक चेंज ज़रूर करता हूँ मैं यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने वापस से आर ठाकुर को ले लिया है, वापस से मैं लूँगा आई शाह को तो नहीं लूँगा, आर अग्रवाल को लूँगा दोस्तों। जैसे कि इनको रहने देता, ए शाह को रहने देते हैं हम, और अग्रवाल को ले लेते हैं, आर अग्रवाल को, और आर ठाकुर को भी ले लेते। तो इस तरह से ये यहाँ पे हमने एक चेंज कर लिया है। उसके बाद ऑलराउंडर पर ऑलराउंडर पर चलते तो आर तिरुबला को ले लिया है वापस से। उसके बाद ए रॉय को तो हमने पिछले टीम में लिया था, इस टीम में नहीं लेंगे। उसके अलावा हमारे पास इतना कोई ऑप्शन है नहीं ऑलराउंडर्स में, जैसे कि आप देख पा रहे। तो इसी वजह से मैंने एच सिंह को और ए नंदी को वापस ले लिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बनने वाली है दोस्तों। और गेंदबाजी की अगर बात करें तो चार गेंदबाजी मेरे पास डी कुमार दास को लिया है, एम दास को यहाँ पे लिया है, पिछले दोनों टीमों में शायद हम इनको नहीं ले पाए थे। उसके बाद एस कुमार सिंह को लिया है और यहाँ पे बी शर्मा को लिया है। तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इस टीम को भी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए लगा सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन काफ़ी सोच समझ कर बनाया दोस्तों।
मैंने बनाया एस कुमार सिंह को कैप्टन बनाया और एच सिंह को वाइस कैप्टन बनाया, क्योंकि ये भी दोनों अच्छे खासे परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों और अच्छे खासा खेल सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस टीम का भी एक बार प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कीपिंग में मेरे पास बी अली है, तीन बल्लेबाज ए शाह है, आर अग्रवाल है और आर ठाकुर है। उसके अलावा मेरे पास तीन ऑलराउंडर्स है, R Tirumala, H Singh, A Nandi. उसके बाद मेरे पास है D Kumar Das, S Kumar Singh, B को बी शर्मा और एम दास। एम दास को हम पिछले टीम में नहीं ले पाए थे, इसलिए मैंने इस टीम में उनको शामिल कर लिया। तो आप चाहे तो इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए भी लगा सकते हैं, आप चाहे तो इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी लगा सकते हैं। मैं इस टीम को फिफ्टी फिफ्टी कहूँगा, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए फिफ्टी फिफ्टी कहूँगा। ऐसा नहीं कहूँगा कि इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा लीग, क्योंकि ये टीम थोड़ी ठीक ठाक टीम है दोस्तों, तो ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने यहाँ पे काफ़ी सोच समझ कर ये कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। एस कुमार सिंह को वो कैप्टन बनाया, काफ़ी अच्छे विकेट मिल रहे हैं उनको, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन बना सकते हैं। वही एच सिंह को वाइस कैप्टन बनाया, इनको भी अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग मिल रही है, तो ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन, या फिर आप उल्टा भी कर सकते हैं, इनको कैप्टन बना सकते हैं एच सिंह को और इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो ज़रूर आप इस तरह से भी कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, काफ़ी अच्छी टीम है। ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए आप यूज़ कर सकते हो। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में आपको कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी अगर आप सहमत नहीं तो वो भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। और अगर कुछ चेंजेस और भी रहते हैं, जैसे कोई प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं रहता है, तो ज़रूर मैं अपने टेलीग्राम पे डालूंगा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, आप वहाँ से टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो और मेरी तीनों टीमें काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।